नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। सुबह के छः बज चुके हैं और वीकेंड के वार में हम आपके साथ हैं। आज शनिवार है और शनिवार स्पेशल में हम 18 सेट नंबर लेकर आए हैं, जहां पे 50 टॉप 50 करंट अफेयर के सिनेरियो होंगे, जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में ये टेस्ट दिया जा रहा है। मैंने आपको पहले भी बोला है कि ये जो टेस्ट है आपका तैयार किया जा रहा है दोस्तों प्रतियोगिता दर्पण, एडुटेरिया और स्पीडी से जुड़े पुस्तकों से। आप लोग भी पढ़िए अगर आपके पास पुस्तक है, लेकिन आप टेस्ट जरूर दें, एक टेस्ट, एक FREE TEST जरूर दें जो कि हम आप तक लेकर आ रहे हैं। वैसे तो मैं आपको डेली बेसिस पे जो आपको, अ, करंट अफेयर बता रहा हूँ यहाँ पे टॉप 25 क्वेश्चन का, उससे हम लोग पूरे साल का करंट अफेयर कवर कर रहे हैं। तो varshikank current affairs पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको और ये सारे करंट अफेयर आपको कवर करा दिए जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जो भी छात्र BPSC, bihar daroga, बिहार सिपाही या बिहार एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, या फिर अगर आप एनटीपीसी रेलवे का एग्जाम भी दे रहे हैं तो इस वीडियो को देखिएगा, यहाँ से सवाल जरूर बनेंगे, आपके एग्जाम में पूछे भी जाएंगे। इन सब का पीडीएफ कल आपको मिलेगा दोस्तों, जहाँ YT Education के टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम का लिंक मैंने अबाउट में दे रखा है, या तो आप सर्च भी कर सकते हैं YT Education का टेलीग्राम, वहाँ पे हमें ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों एक छोटा सा रिक्वेस्ट और करूंगा, जी हाँ, कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा हर वीडियो के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिए। बाकी क्लास की टाइम आप लोगों को पता है, सुबह छः बजे करंट अफेयर, ग्यारह बजे बिहार सिपाही और आठ बजे bihar daroga BPSC। इन तीन क्लास के जरिए हम आपको बिहार के उन सभी परीक्षाओं की तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में कराने जा रहे हैं। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, हम आपके साथ जुड़े रहेंगे। सवाल नंबर एक पे चलते हैं। हाल ही में बाईस हजार रन अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाले सबसे तेज बल्लेबाज कौन बने हैं? तो क्या आपको उत्तर यहाँ पे पता है? तो नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर कमेंट करेंगे। पचास क्वेश्चन है, इसलिए हर क्वेश्चन का आंसर के लिए आपको एक नंबर मिलेगा। गलत के लिए सीधे आधा काट लिया जाएगा, मतलब कि सीधे हाफ नंबर मिलेगा, वहां पे कट जाएगा आपका। तो कैलकुलेट करके बताइए कितना स्कोर कर पा रहे हैं आप। यहाँ पे आंसर करेंगे विराट कोहली, जो कि भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। दोस्तों दोस्तों अगर सवाल विराट कोहली से बना है तो ध्यान रखिएगा ये कप्तान है तो उप कप्तान कौन है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा हमें। जी हाँ, सवाल नंबर दो पे चलते हैं दोस्तों। दिसंबर 2020 में किस युवा वैज्ञानिक को kid of the year award से सम्मानित किया गया है? ये क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूं, इसलिए जल्दी से आप बताएंगे कि who is the, uh, awarded, who is awarded December 2020 वैज्ञानिक को किड ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया। Kid of the year award Gitanjali Rao. बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं, डी अगर उत्तर कर रहे हैं तो। अगर आप BPSC की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए मैं आप पे आपको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूं ताकि क्वेश्चन के साथ साथ आपको ऑप्शन भी दिख सके। तो सवाल लंबा है। विश्वव्यापी रेडियो, विश्वव्यापी रेडियो नेविगेशन प्रणाली घटक के रूप में अंतर्राष्ट्रीय समुद्र संगठन आईएमओ के मान्यता प्राप्त एक स्वतंत्र क्षेत्रीय नेविगेशन उपग्रह, उपग्रह जो है प्रणाली विकसित करने वाला भारत, जी हाँ, कौन सा देश बन गया है? जल्दी से आंसर करेंगे।
तो यहाँ पे आंसर करेंगे आप, जी हाँ चौथे, ठीक है, आंसर बी कर लेंगे, इज़ द राइट आंसर. ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों चार पे, world wide cost of living, जी हाँ दोस्तों डब्ल्यू सी ओ एल इंडेक्स में निम्न में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये सवाल आ सकता है एग्जाम में, इसलिए हर सवाल का जवाब देना जरूरी है। देखिए डब्ल्यू सी ओ एल का फुल फॉर्म है world wide cost of living. ठीक है, इस इंडेक्स को जारी किया जाता है दोस्तों इकोन-, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा, ई आई यू के द्वारा। ठीक है, आंसर ए कर लेंगे यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पाँच पे, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि चीज़ें आपको साफ-साफ दिखाई दे। चलिए, निम्नलिखित में से किस राज्य ने समुद्री राज्य में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए राज्यों में मत्स्य पुरस्कार जीता है दोस्तों? तो देखिए ये भी क्वेश्चन आपको बता चुका हूँ, अगर डेली का क्यूज आप लोग देखते हैं तो वहाँ से इस टेस्ट को देना जरूरी है। आप लोग कितना स्कोर कर पा रहे हैं खुद को जज करें। ठीक है, चलिए आंसर यहाँ पे कीजिएगा, it's a B Odisha is the right answer. दोस्तों उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? तो नवीन पटनायक। यहाँ के गवर्नर कौन है? तो गणेशी लाल, जी हाँ प्रोफेसर गणेशी लाल। और यहाँ के कैपिटल सिटी भुवनेश्वर होती है, ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर छः पे चलते हैं दोस्तों, पंद्रहवें वर्चुअल जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किस देश ने की थी? चलिए जी ट्वेंटी पंद्रहवा जो वर्चुअल शिखर सम्मेलन हुआ था, वर्चुअल क्यों? तो मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी, ठीक है। तो ये सऊदी अरब ने किया है वर्चुअल, क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन के चलते वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ था, तो इसको वर्चुअल कहा जा रहा है इसको। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस के द्वारा? तो सऊदी अरब के द्वारा। दोस्तों एक सवाल आपसे, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और जब भी आंसर कीजिएगा तो जैसे कि सिक्स का पूछ रहा हूँ तो सवाल नंबर सिक्स का आंसर करके यहाँ पे बताइएगा, ठीक है। सऊदी अरब के करेंसी का नाम क्या है? ठीक है, बताइएगा क्या कहते हैं सऊदी अरब करेंसी को। सवाल नंबर सेवन पे चलते हैं। भारत का पहला मॉस गार्डन उत्तराखंड राज्य के किस जिले में स्थापित किया गया है? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों। <clears throat> तो उत्तराखंड दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड के ये जिला है Nainital, is the right answer, note कर सकते हैं। अब दोस्तों एक सवाल आपसे पूछूंगा कि उत्तराखंड की जो गवर्नर है उनका नाम क्या है? और त्रिवेंद्र सिंह रावत यहाँ के सीएम होते हैं, ठीक है, ये लिख लीजिएगा। और देहरादून यहाँ की कैपिटल सिटी होती है, ठीक है, याद रखिएगा। सवाल नंबर सेवन एट पे चलते हैं दोस्तों। Commitment to reducing inequality CRI सूचकांक 2020 में किस देश को प्रथम स्थान दिया गया है? आंसर करेंगे, हर सवाल का जवाब देना जरूरी है यहाँ पे। Commitment to reducing inequality CRI सूचकांक 2020 में किस देश को प्रथम स्थान दिया गया है? तो ये है दोस्तों नॉर्वे।
C is the right answer, note कर लीजिएगा दोस्तों, आंसर सी हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं नाइन पे, बैंक ऑफ बड़ौदा। जी हाँ दोस्तों, बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ किन दो बैंकों का विलय किया गया है? अब ये सवाल जो है BPSC में भी हाल में पूछा गया था। तो बैंक ऑफ बड़ौदा का विलय हुआ है दोस्तों, याद रखिएगा किसके साथ, तो केनरा बैंक और नहीं सॉरी यहाँ पे माफ़ करेंगे, विजया बैंक और देना बैंक के साथ। ठीक है, आंसर सी कर लीजिएगा, इज़ द राइट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों टेन पे, बिहार का प्रथम एम्स अस्पताल पटना में है, दूसरा एम्स एम्स अस्पताल कहाँ पर इसको डालने की अनुमति मिल गई है? बिल्कुल Darbhanga is the right answer. दोस्तों बिहार से सवाल जुड़ा है तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं और फागू चौहान यहाँ के गवर्नर हैं और पटना यहाँ की कैपिटल सिटी होती है और दरभंगा में ये दूसरा एम्स खोलने की यहाँ पे अनुमति मिल चुकी है। सवाल नंबर इलेवन पे चलते हैं। हाल ही में भारत का पहला खिलौना विनिर्माण क्लस्टर किस राज्य में खोले जाने की घोषणा की गई है? क्योंकि देखिए ये सवाल इंपॉर्टेंट है और राज्यों से जुड़ेंगे सवाल, तो मैं राज्य की राजधानी, उसके गवर्नर और उसके मुख्यमंत्री का नाम भी ज़रूर बताऊंगा आपको। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा अंत तक, ताकि हर चीज़ आपका कवर अप होता चले। तो हाल ही में खिलौना विनिर्माण क्लस्टर के रूप में दोस्तों कर्नाटक यहाँ पे आंसर करेंगे, A is the right answer. अब देखिए कर्नाटक जो है इसको खोले जाने की घोषणा दी गई है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु होती है, वाजू भाई रुद्दा भाई वाला, ठीक है, वाजू भाई रुद्दा भाई वाला जो है यहाँ के गवर्नर हैं और बी एस येदियुरप्पा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तो ये तीन डेटा यहाँ से याद रखिएगा। सवाल नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं दोस्तों, आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का, Gandhi Hinduism the struggle against Jinnah के पुस्तक के लेखक कौन है? तो स्टैटिक जीके का पार्ट है, ध्यान दीजिएगा। Gandhi Hinduism the struggle against Jinnah जो पुस्तक लिखी गई है, ये लिखी गई है दोस्तों मोहम्मद जावेद मोहम्मद जावेद अकबर के द्वारा। ये जिनका उत्तर आ रहा है सही कर लेंगे। सवाल नंबर तेरह पे चलते हैं। किस राज्य सरकार के द्वारा उद्यमियों को चिकित्सा प्रौद्योगिकी क्षेत्र में अपने विचार को परीक्षण हेतु एक प्लेटफॉर्म प्रदान करने की प्रोजेक्ट तेज लॉन्च किया गया है? जी हाँ, आंसर करेंगे जल्दी से, समझ लीजिएगा क्वेश्चन को। तो किस राज्य सरकार को ये अनुमति मिला है उनके उद्यमियों को चिकित्सा प्रौद्योगिकी क्षेत्र में अपने विचारों को यहाँ पे परीक्षित करने और प्लेटफॉर्म एक प्रदान करने की बात की गई है? तेलंगाना। जी हाँ, C is the right answer. Answer क्या कर लेंगे? Telangana is the right answer. अब दोस्तों सवाल बना है तेलंगाना से, तो आपको बताना है यहाँ पे, क्योंकि मैं आपको बता दे रहा हूँ यहाँ पे, इसको ध्यान में रखिएगा। तेलंगाना की कैपिटल सिटी हैदराबाद है और जो यहाँ की गवर्नर हैं वो टी एस सुंदरराजन है, ठीक है, जिनका नाम है तमिलिसाई सुंदरराजन। और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं दोस्तों ये के चंद्रशेखर राव हैं, ठीक है, याद रखिएगा, आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा।
सवाल नंबर 14 पे चलते हैं। वायुसेना ने पहली बार स्वदेशी जेट जैव ईंधन का प्रयोग किस विमान में किया है? ये सवाल आपको मैंने बताया है, इसका आंसर जल्दी से दें आप लोग। ये कौन सा जेट जैव ईंधन एक प्रयोग है जिसके विमान में किया गया है? पहली बार स्वदेशी जेट जैव ईंधन का प्रयोग किया जा रहा है दोस्तों ए एन थर्टी टू में। आंसर सी कर लीजिएगा, इज़ द राइट आंसर. सवाल नंबर फिफ्टीन, पंद्रह वहाँ क्वेश्चन है कि फरवरी 2020 में पुर्तगाल के राष्ट्रपति भारत के चार दिवसीय यात्रा पे आए थे। पुर्तगाल के राष्ट्रपति कौन है? बिल्कुल आंसर याद रखेंगे जी हाँ, it's a A Marcelo Rebelo. Note कर लीजिएगा दोस्तों, ये आज जो डेट मैं आपको दे रहा हूँ पंद्रह जन सोलह जनवरी के डेट में ये अभी भी यहाँ पे राष्ट्रपति बने हुए हैं पुर्तगाल के, ठीक है। अगर आप इस वीडियो को एक साल के बाद देखेंगे तो हो सकता है कि यहाँ पे राष्ट्रपति बदल जाए या फिर कुछ घटनाएं ऐसी हों कि ये चेंज हो जाए, तो ये ध्यान रखिएगा। ये डेट है आज आपका 16 जनवरी 2021 का, जिस समय ये अभी पुर्तगाली राष्ट्रपति हैं मार्सेलो रेबेलो। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 16 पे। वर्ष 2020 में फरवरी को मनाया गया आर्द्र भूमि दिवस का थीम क्या था? जी हाँ, आंसर करेंगे यहाँ पे वेटलैंड एंड द बायोडाइवर्सिटी. जी हाँ दोस्तों, आंसर कर लेंगे C is the right answer. 2 फरवरी को मनाया गया आर्द्र भूमि दिवस, उसका थीम रखा गया वेटलैंड बायोडाइवर्सिटी। ये सवाल पूछ सकता है कि आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है, तो 2 फरवरी याद रखेंगे वर्ष 2020। सवाल नंबर चलते हैं 17 पे। हाल ही में किस भारतीय बैंक ने आई बॉक्स नामक self service delivery facility launch की है? तो किस बैंक ने किया है दोस्तों? बिल्कुल आंसर कीजिएगा C is the right answer, ICICI. इसका मुख्यालय जो हेडक्वार्टर दोस्तों वो मुंबई में है, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं 18 पे। बजट 2020 की घोषणा में दूध, मांस तथा मछली सहित खराब होने वाले सभी वस्तुओं के लिए क्या स्पेशल किया गया था? बिल्कुल यहाँ पे आंसर कर लेंगे दोस्तों, किसान रेल की शुरुआत, आंसर हम ए कर लेंगे, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 19 पे। भारत के किस शहर को हाल ही में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के रूप में घोषित कर दिया गया है? यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में इसको शामिल किया गया है दोस्तों सिटी जयपुर को, जो कि राजस्थान की कैपिटल सिटी होती है। इसको पिंक सिटी के नाम से भी हम जानते हैं। दोस्तों राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? तो अशोक गहलोत हैं, याद रखेंगे। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो जल्दी से बताएं आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। बिल्कुल कलराज मिश्र, कलराज मिश्र जो है यहाँ के क्या है तो गवर्नर हैं। और यहाँ के अशोक गहलोत जो हैं, जी हाँ, चीफ मिनिस्टर हैं। जयपुर यहाँ की कैपिटल सिटी है। केंद्र सरकार के द्वारा भारत के किस शहर में भारत पर्व 2020 का आयोजन किया गया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पे इस टेस्ट का फायदा आपको मिल रहा है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में, इसका कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा आप लोगों से, नहीं लिया जाएगा। आप अपनी तैयारी को मजबूत कीजिए और जिनका भी रिजल्ट BPSC दरोगा में आया है, बीपीएस, बीपीएसएससी दरोगा का आया है, और आने वाला है, जो भी हो सकता है, ठीक है। तो उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं, पीईटी की तैयारी करें अच्छे से, और जिनका नहीं हुआ है वो इस बार अच्छे से तैयार रहें बाईस सौ तेरह पदों के लिए, क्योंकि अब ये आखिरी मौका हो सकता है आगे आने वाले पाँच सालों में। तो दो देखिए दो हज़ार यहाँ पे बीस की बात हुई है, भारत पर्व आयोजन किया गया है भाई यहाँ पे नई दिल्ली में। जी हाँ, दिल्ली से याद आया दोस्तों कि दिल्ली की कैपिटल सिटी नई दिल्ली ही है। राजधानी की अगर बात करें राज्य की, दिल्ली की, तो और आपको बता दें कि यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल है और लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजल हैं। याद रखेंगे ये तीन चीज़ें। सवाल नंबर इक्कीस पे चलते हैं। भारत की सिफारिश पर निम्नलिखित में से किस दिन संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पे एक ऑप्शन और है जो कि आप देख लीजिएगा, और ये भारत की सिफारिश पे बोला गया है, तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस इक्कीस मई को, याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये, आंसर हमारा डी हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों ट्वेंटी टू पे। आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बीस के अनुसार भारत की अर्थव्यवस्था में सेवा क्षेत्र में योगदान देने कितने प्रतिशत रहा है? सेवा क्षेत्र में भारत का अनु जो है अर्थव्यवस्था में कितना योगदान रहा है आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बीस के अनुसार? बिल्कुल पचपन प्रतिशत रहा है दोस्तों, सबसे ज़्यादा। B A is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों ट्वेंटी थ्री पे। नवाचार महोत्सव दो हज़ार बीस का आयोजन कहाँ किया गया है? नवाचार महोत्सव दोस्तों कहाँ किया गया है? आंसर करेंगे जल्दी से। बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे इट्स ए अरुणाचल प्रदेश, तो आपका उत्तर बिल्कुल सही है, A is the right answer. Arunachal Pradesh की कैपिटल सिटी ईटानगर होता है दोस्तों, याद रखेंगे। यहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है? तो बी डी मिश्रा, बी डी मिश्रा याद रखेंगे, बी डी मिश्रा और कलराज मिश्र राजस्थान के थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और पेमा खांडू यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, पेमा खांडू यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों ट्वेंटी फोर पे। दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग के निर्माण कार्य में तेजी लाने के लिए किस पोर्टल का लॉन्च किया गया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों, सवाल इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बिल्कुल, ये पोर्टल का नाम है गति। जी हाँ, क्या नाम है? गति, याद रखेंगे। ये राष्ट्रीय राजमार्ग के निर्माण में तेजी लाएगा, इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है दोस्तों। सवाल नंबर ट्वेंटी फाइव, हाल ही में एक सौ पचासवीं रणजी मैच खेलने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? हाल ही में एक सौ पचासवीं रणजी मैच खेलने वाले क्रिकेटर बन गए हैं दोस्तों Wasim Jaffer. B is the right answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। सवाल नंबर ट्वेंटी सिक्स, नर्मदा महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? नर्मदा महोत्सव, देखिए इसका उद्गम स्थल इसी राज्य से है, तो याद रखेंगे Madhya Pradesh is the right answer, A is the correct answer. यहाँ के मुख्यमंत्री हैं कौन?
शिवराज सिंह चौहान, याद रखेंगे। और यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, ठीक है। और यहाँ के जो कैपिटल सिटी है वो भोपाल होती है, तो याद रखिएगा ये तीन चीज़ें। सवाल नंबर चलते हैं ट्वेंटी सेवन पे। स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति को बढ़ाने के लिए आओ स्कूल चलें अभियान की शुरुआत किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने किया है? सत्ताईस का आंसर करेंगे दोस्तों जल्दी से आप लोग यहाँ पे। Jammu Kashmir is the right answer. जी हाँ दोस्तों, आओ स्कूल चले अभियान शुरुआत की गया है जम्मू कश्मीर के द्वारा, जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश होता है हमारे देश का। और आपको बता दें कि इसके लिए <clears throat> जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो कौन है दोस्तों? तो मनोज सिन्हा, याद रखेंगे। और, और यहाँ पे जो जम्मू है इसकी राजधानी होती है, श्रीनगर भी इसकी राजधानी होती है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। दो राजधानियाँ हैं। और गिरीश चंद्र मुर्मू जो है इससे लेफ्टिनेंट गवर्नर भी रह चुके हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं ट्वेंटी एट पे। निम्नलिखित में से कौन हाल ही में पुर्तगाल में पुनः प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये अभी शायद क्वेश्चन मैंने आपको बताया है, इसका आंसर करेंगे। जी हाँ, आंसर करेंगे it's a C Antonio Costa is the right answer. यहाँ पे पुर्तगाल होगा, पुर्तगाल में लिख दिया गया है यहाँ पे, ठीक है, इसको सुधार लीजिएगा। सवाल नंबर ट्वेंटी नाइन, किस भारतीय पूर्व क्रिकेटर खिलाड़ी को अमेरिका क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया गया है? किस भारतीय पूर्व क्रिकेटर खिलाड़ी को अमेरिका क्रिकेट टीम का, देखिए अमेरिका ने भी एक क्रिकेट टीम बनाई है, ठीक है, उनको कोच बनाया गया है, तो ये है अरुण कुमार, ठीक है, आंसर याद रखिएगा B is the right answer. वैसे इतना फेमस नहीं है ये खिलाड़ी, लेकिन इनको बनाया गया, ये पूर्व खिलाड़ी रह चुके हैं अरुण कुमार। चलिए सवाल नंबर ट्वेंटी नाइन के बाद थर्टी पे चलते हैं। भारत का कौन सा रेलवे स्टेशन आईएसओ प्रमाण प्रमाण वाला ये पहला रेलवे स्टेशन बना है? तो ये है गुवाहाटी रेलवे स्टेशन, याद रखेंगे, क्योंकि गुवाहाटी जो क्षेत्र जो है दोस्तों ये असम में आता है, इसलिए ध्यान रखेंगे असम की राजधानी दिसपुर होती है और जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर हैं और सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है, याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों थर्टी वन पे। किस मराठी फिल्म को वेनिस अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव से सर्वश्रेष्ठ पटकथा का पुरस्कार प्रदान किया गया है? सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे थर्टी वन पे, आंसर कीजिएगा द डिसिपल, नोट कर सकते हैं द डिसिपल, ठीक है, आंसर ए हो जाएगा। ये मराठी फिल्म है जो कि वेनिस अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में इसको सर्वश्रेष्ठ पटकथा का ये अवार्ड दिया गया है दोस्तों। सवाल नंबर थर्टी टू दोस्तों, किस वर्ष किस वर्ष तक भारत को उर्वरक क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने की घोषणा केंद्रीय रसायन मंत्रालय ने की है? बिल्कुल 2023 तक, जिनका उत्तर आ रहा है यहाँ पे बी कर लेंगे 2023 तक। जी हाँ, भारत के उर्वरक क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के लिए यहाँ के रसायन मंत्रालय ने ये घोषणा कर दिया है दोस्तों, आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। सवाल नंबर थर्टी थ्री, भारत के किस राज्य सरकार द्वारा अति कुपोषित बच्चों वाले परिवार को गाय देने का फैसला किया गया है?
बिल्कुल, अति कुपोषित वाले परिवार को यहाँ गाय देने का फैसला किया गया है दोस्तों उत्तर प्रदेश की सरकार ने। उत्तर प्रदेश से सवाल जुड़ा है तो याद रखिएगा योगी आदित्यनाथ जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और आनंदीबेन पटेल यहाँ की, जी हाँ, गवर्नर हैं और ये भोपाल यहाँ पे मध्य प्रदेश की भी हैं गवर्नर, ध्यान रखेंगे। और लखनऊ जो है कैपिटल सिटी होता है। सवाल नंबर दोस्तों थर्टी फोर, हाल ही में मालदीव को भारत सरकार द्वारा कितने मिलियन डॉलर का सॉफ्ट लोन प्रदान किया गया है? तो आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे A, two five zero million dollar का आंसर ए कर लीजिएगा, इज़ द राइट आंसर. सवाल नंबर थर्टी फाइव, हाल ही में भारत के किस राज्य ने देश की सबसे बड़ी फिल्म सिटी स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये भी आंसर कर लेंगे ए उत्तर प्रदेश हो जाएगा दोस्तों, आंसर आपका ए हो जाएगा, Uttar Pradesh is the right answer. सवाल नंबर थर्टी सिक्स, हाल ही में पाकिस्तान द्वारा किस क्षेत्र को पूर्ण प्रांत का दर्जा देने की घोषणा की गई है? तो ये आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे it's a B, Gilgit Baltistan is the right answer, Gilgit Baltistan is the right answer, B is the right answer. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप गिलगित बल्तिस्तान की कैपिटल सिटी का नाम बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ये सवाल आपके लिए बहुत ज़रूरी है। सवाल नंबर थर्टी सेवन, किस राज्य सरकार ने सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर मजीरहाट पुल का निर्माण बदलकर जय हिंद पुल रख दिया है? बिल्कुल ये किया है दोस्तों पश्चिम बंगाल की सरकार ने। यहाँ पे अगर बात करें पश्चिम बंगाल के सीएम का नाम तो ममता बनर्जी हैं, गवर्नर कौन है तो जगदीप धनखड़ हैं, और दोस्तों यहाँ पे कोलकाता जो है इसकी कैपिटल सिटी होती है। तो मजीरहाट पुल का नाम बदलकर अब जय हिंद पुल रख दिया गया है दोस्तों। सवाल नंबर थर्टी एट दोस्तों, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन गेमिंग पर प्रतिबंध लगाने के हेतु विधानसभा के विधेयक पारित कर दिया है? तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन गेमिंग पर ये काम किया है, प्रतिबंध लगाया है? जी हाँ, विधानसभा के विधेयक में इसको पारित भी कर दिया गया है दोस्तों। तो ये है Andhra Pradesh is the right answer, B is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ पे। और आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है और विश्वभूषण हरिचंदन जो कि गवर्नर हैं यहाँ के, विश्वभूषण हरिचंदन, और वाई एस जगनमोहन रेड्डी जो हैं यहाँ के क्या हैं तो सीएम हैं रेड्डी, याद रखिएगा। आंध्र प्रदेश आंसर हो जाएगा थर्टी नाइन। प्रधानमंत्री मोदी ने गणतंत्र दिवस 2021 के अवसर पर किस अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है? तो 2021 में अभी 26 जनवरी आने वाला है भाई, है ना, तो किसको आमंत्रण किया गया है यहाँ पे एज ए चीफ गेस्ट के रूप में? तो मोदी जी ने आमंत्रण किया है, उनका नाम है बोरिस जॉनसन। जी हाँ दोस्तों, अब ये जो हैं ये इंग्लैंड के पीएम हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि अभी इनको भी जो इनके देश में कोरोना काल को लेकर इनकी जो जो यात्रा थी उसको फिलहाल स्थगित किया जा सकता है, ये अभी तक का अपडेट है। ठीक है, तो इनविटेशन इनको दिया गया था, याद रखेंगे। सवाल नंबर फोर्टी, हाल ही में मध्य प्रदेश के किन दो शहरों को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत शहरों में शामिल कर लिया गया है? तो ये एक अब नया अपडेट है आपके लिए। एक शहर है दोस्तों ओरछा और एक ग्वालियर, जो कि विश्व विरासत में इसको शामिल किया गया है। C is the correct answer. Madhya Pradesh के बारे में मैंने आपको सारा डिटेल बता दिया है, ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर 41, अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए विधायिका के आरक्षण की अवधि 10 वर्ष से और बढ़ाने के लिए कौन सा संविधान संशोधन विधेयक सामने लाया गया है? अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए विधायिका से आरक्षण की अवधि 10 वर्ष से और बढ़ाने के लिए, जी हाँ दोस्तों, एक संविधान संशोधन लाया गया है दोस्तों, जो कि विधेयक संसद में लाया गया है 126वां। ठीक है, आंसर हम बी कर लेंगे, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, आएगा भी एग्जाम में बहुत बार। दोस्तों R I S A T two B R one का एक प्रक्षेपण हुआ है, इसरो ने किया है। अब किस प्रक्षेपण यान द्वारा किया गया इसको? बिल्कुल यहाँ ध्यान रखेंगे, P S L V C forty eight के द्वारा इसका प्रक्षेपण किया गया है। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें हम आपको बता चुके हैं इसलिए पूछते हैं यहाँ पे। भारत का पहला पशु किसान क्रेडिट कार्ड योजना का शुरुआत किस राज्य सरकार के द्वारा किया गया? 43 का आंसर कर लेंगे, Haryana is the right answer. A Haryana is the right answer, note कर लेंगे। सवाल नंबर 44, दुनिया के पहले पूर्ण तथा इलेक्ट्रिक वाणिज्य विमान ने किस देश में उड़ान भरी है? आंसर करेंगे A Canada is the right answer, Canada is the right answer. जी हाँ दोस्तों, ये पहला और पूर्ण तथा इलेक्ट्रिक वाणिज्य विमान के तौर पे यहाँ पे इसका उड़ान भरा गया है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 44, 45 पे। दिसंबर 2019 में जारी की गई ग्लोबल माइग्रेशन रिपोर्ट 2020 के आधार पर विश्व में सबसे अधिक किस देश से प्रवासी हैं? तो सबसे ज़्यादा प्रवासी हैं दोस्तों विश्व भर में भारत के ही। ठीक है, याद रखिएगा 2019 के एक रिपोर्ट के अनुसार बताया गया था, माइग्रेशन रिपोर्ट, जिसमें कि भारत के निवासी हैं और सबसे ज़्यादा कहाँ पे निवास करते हैं तो कतर। भारत के जो निवासी हैं सबसे ज़्यादा कतर में निवास करते हैं, जो कि प्रवासी हैं वहाँ के लिए। सवाल नंबर 46, रामसर स्थलों की सूची में हाल ही में शामिल एक कांवर झील कहाँ पर है? तो रामसर स्थलों में देखिए एक सूची बनाई गई जिसमें कि शामिल किया गया कांवर झील को, ये बेगूसराय बिहार में है, याद रखिएगा। बिहार से सवाल जुड़ा है तो मैंने आपको बिहार का तथ्य बता दिया है तीनों, जो कि कैपिटल, करेंसी और यहाँ के गवर्नर और यहाँ के सीएम का नाम, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर 47, वर्ष 2020 में कला के क्षेत्र में बिहार की मंजू मंजूष कला शैली का जीआई टैग दिया गया है, इसका संबंध मुख्यतः किस जिले से है? देखिए बिहार स्पेशल भी जीके है यहाँ पे करंट के टॉपिक से जुड़े हुए हैं, जो कि BPSC परीक्षा में आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदे दे सकती है।
अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो एक लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा इस सारे कलेक्शन के लिए जो कि आप तक साझा किया जा रहा है। दोस्तों 47 का आंसर कीजिएगा, भागलपुर डिस्ट्रिक्ट जो है ये संबंधित है मंजूषा कला जी से, शैली से, जिसको जीआई टैग दिया गया है, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर 48, यूनिसेफ की मदद से बिहार का प्रथम बाल मित्र थाना किस जिले में खोला गया है? ये भी बिहार से क्वेश्चन है और यूनिसेफ के द्वारा ये बताया गया है। यहाँ पे यूनिसेफ की मदद से बिहार का प्रथम बाल मित्र थाना खोला गया दोस्तों जिला पूर्णिया में। C is the correct answer. जी हाँ, Bihar special GK current affair है दोस्तों। 49 commitment in the reducing inequality, अभी ये क्वेश्चन बताया है भारत का स्थान कितना रहा है इसमें। सीआरआई इंडेक्स में भारत का स्थान एक सौ उनतीसवां है, फिर से आपको बता देते हैं, लिख लीजिएगा। सवाल नंबर 50 पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे सवाल नंबर 50 जो कि आज का आखिरी सवाल है, लेकिन आंसर जरूर दीजिएगा। पीएम मोदी द्वारा हाल ही में राजमाता विजय राजे सिंधिया सम्मान कितने राशि से स्मारक सिक्के को जारी किया गया? ये भी सवाल आपको मैं बता चुका हूँ। ये सौ रुपये का सिक्का जारी किया गया दोस्तों, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। विजया राजे सिंधिया के सम्मान में ये राशि स्मारक सिक्का जारी किया गया है सौ रुपये का, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस पूरे सिनारियो में हमने जितने भी प्रश्न देखे उनमें आपके कितने उत्तर सही हुए हैं, जो कि एक FREE TEST था। और ये टेस्ट इसलिए था क्योंकि आप लोग को लगातार एक हफ्ते जो क्यूज कराया जाता है उस क्यूज में डिस्क्रिप्शन दिए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर टेस्ट होता है जो कि FREE TEST है आपका ये, और इस FREE TEST में आपके स्कोर कितने रहे आप खुद को जज कीजिएगा। और कल भी मिलेंगे एक नए टेस्ट के साथ, जी हाँ, वीकेंड के वार में संडे को। बाकी कल की जो क्लासेस होंगी वो मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। जी हाँ, धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।